हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल Vivek Rana Stocks पर दिल से। अगर आप चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। दोस्तों बात करूंगा Alok industry latest news और जानने का प्रयास करें कि आलोक इंडस्ट्री का क्या चार्ट पैटर्न बन रहा है, क्या लेटेस्ट प्राइस एक्शन बन रहा है, ठीक है। और साथ में शेयर करूँगा इस कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस की कंपनी के प्रॉफिट्स कैसे है, क्या आपको स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, देखने का प्रयास करेंगे इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है। और दोस्तों एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चाहो तो वीडियो को शेयर कर सकते हो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में। अगर आप ऐसा काम करते हो तो जैसे आपको पता है हर संडे हम एक क्लास कंडक्ट करते हैं, अगर आपको उसमें पार्टिसिपेट करना है तो उसका जो तरीका है आपको वीडियो शेयर करने पड़ेंगे फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप। और शेयर करने के बाद हमें हाई भेजना हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर या ट्विटर पर, ठीक है। इंस्टाग्राम आईडी है we are stocks करके, आपको लिंक नीचे मिल जाएगा, आप पक्का वहाँ देख लेना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस आलोक इंडस्ट्री। आप देख सकते हो आलोक इंडस्ट्री का मैंने गूगल में चार्ट खोला हुआ, थोड़ा देख लेते हैं कि इसमें आजकल प्राइस एक्शन क्या बन रहा है। अभी उन्नीस रुपये का आसपास ट्रेड कर रहा है। अगर मैक्स चार्ट की बात करता हूँ, मैक्स चार्ट हमें बहुत क्लियर कह रहा है कि स्टॉक काफ़ी नीचे के लेवल से ऑलमोस्ट देख सकते हो चार रुपये के लेवल से साठ रुपये और बासठ रुपये तक गया था और स्टॉक लगातार एक नीचे की रेंज में जा रहा है। और दोस्तों देख सकते हो कि स्टॉक लगातार आठ नौ महीने से उन्नीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, उन्नीस से पच्चीस रुपये की रेंज बना के ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो क्या हमें इस प्राइस में एंट्री करना चाहिए, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। और दोस्तों मैं बोल देना चाहता हूँ, आप प्लीज़ अभी वीडियो के अंत में शेयर करूंगा मेरा latest chart view price action की आपको कहाँ एंट्री करनी है, क्या स्टॉप लॉस लगाना है, क्या टारगेट है, आप प्लीज़ उसको देख के चले जाना। क्योंकि पर्सनली अगर बात करूँ तो स्टॉक मुझे अच्छा तो लग रहा है। उसका रीज़न दोस्तों ये है कि हाल फिलहाल के लास्ट कुछ क्वार्टर्स में रिलायंस ने इसमें अपनी रुचि दिखाई है, ठीक है। रिलायंस ने आप बोल सकते हो कि इसमें इन्वेस्टमेंट करी है बहुत तगड़ी वाली, तो आप बोल सकते हो कि उस वजह से स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहा है। बाकी और कुछ मुझे इसमें अभी पसंद नहीं आ रहा है। कंपनी का प्रॉफिट नेगेटिव है, बहुत तगड़े वाले नेगेटिव है, ठीक है। सिर्फ रिलायंस की वजह से स्टॉक मुझे पसंद आ रहा है, बाकी और कुछ इसमें स्टॉक मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो दिखाता हूँ आपको कि इसमें कैसा कामकाज हो रहा है रोजाना, मतलब N S C B S C में कामकाज होता है। इसमें आपको पता है रोजाना करोड़ों क्वांटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं, लाखों क्वांटिटी घर लेके जा रहे हैं, ठीक है। अभी आज का कामकाज देख लो कैसा है, साढ़े बारह बज रहा है वैसे तो अभी। दोस्तों आप देख सकते हो, एक सेकेंड देख सकते हो आलोक इंडस्ट्री अभी चल रहा है उन्नीस रुपये के आसपास। अगर बात करता हूँ बायर्स और सेलर्स, देख सकते हो दोस्तों सेलर्स इसमें हावी हो रखे हैं, ठीक है, मतलब सेलर्स ज़्यादा है एज कंपैरिजन बायर्स। अगर बात करते हैं आज का काम का, तो आप देख सकते हो इकतीस लाख क्वांटिटी ट्रेड की गई है, उसमें से अठारह लाख उनसठ हज़ार क्वांटिटी लोग घर लेके गए। ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंटेज निकल के आता है। और रोजाना दोस्तों यही परसेंटेज है, पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट के आसपास रोजाना डिलीवरी परसेंटेज इतना ही निकल के आता है। रोज़ रोजाना लोग स्टॉक में घर लेके जा रहे हैं माल, ठीक है। तो आपको भी क्या सेम करना चाहिए, देख लेते हैं स्टॉक का चार्ट भी, वहाँ से हमें पता चल जाएगा हमें स्टॉक में क्या करना है।
देख सकते हो मैंने आलोक इंडस्ट्री का चार्ट खोल रखा है, आपको साइड में नाम दिख रहा होगा दोस्तों, ये आलोक टैक्स है। बीएसई में अगर आप इसका नाम सर्च मारते हो तो उसका नाम आलोक टैक्स करके आता है, ना कि आलोक इंडस्ट्री। तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, सेम ही चीज़ है, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने आलोक इंडस्ट्री का चार्ट खोला हुआ है, तो आपको बहुत क्लियर दिख रहा होगा स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, ठीक है। पच्चीस रुपये इसका हाई है और लो है इसका उन्नीस रुपये, मतलब स्टॉक अभी ऑल टाइम लो के आसपास ट्रेड कर रहा है एक रेंज के हिसाब से अगर मैं बात करता हूँ, वैसे बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर दोस्तों देखो, अगर आपको बहुत सेफ प्ले करना है तो एक सेफ प्ले कर सकते हो इस रुपये के ऊपर, मतलब इस प्राइस के ऊपर। ये ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स का प्राइस है, इसके ऊपर अगर स्टॉक जाता है तो आप सेफ प्ले कर सकते हो। सेफ प्ले मतलब आप आराम से स्टॉक में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो पच्चीस रुपये छब्बीस रुपये के ऊपर। अगर आपको अपना पैसा सेव करना है, ठीक है, रिस्क थोड़ा कम लेना है, तो आप पच्चीस रुपये छब्बीस रुपये के ऊपर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करो, उससे पहले मत करो, ठीक है। और जो रिस्क ले सकता है वो क्या करेगा दोस्तों, आप देखिए ये स्टॉक अपने सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये सपोर्ट इसका अक्टूबर का निकल के आता है सेम उन्नीस रुपये के आसपास, और स्टॉक उन्नीस रुपये के आसपास लगातार सपोर्ट ले रहा है। तो आप चाहो तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहो तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस भी लगाना, मात्र एक रुपये का स्टॉप लॉस लगाना, साढ़े सत्तर रुपये के आसपास, सत्तर रुपये पचास पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लगाओ क्लोजिंग बेसिस में, अगर आपको इस प्राइस में एंट्री करनी है, क्योंकि दोस्तों ये अपने सपोर्ट के आसपास ट्रेड कर रहा है, चांसेस हाई है और चांसेस लेस भी है कि यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर जा सकता है। लेकिन आप थोड़ा दिमाग से प्ले करो, आप स्टॉप लॉस लगा के ट्रेड करो, ट्रेड करो या इन्वेस्टमेंट करो, ठीक है। और दोस्तों ये स्टॉक जितना नीचे गिरेगा, ठीक है, मेरा मानना है ये स्टॉक मुझे लगता है पर्सनली ये सोलह रुपये पचास पैसे के आसपास आ सकता है। अगर ये स्टॉक इसके नीचे जाता है तो कहानी थोड़ी बहुत बेकार हो सकती है स्टॉक के लिए, क्योंकि सोलह रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉक का एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया जो पास्ट कुछ सालों का निकल के आता है, पास्ट बहुत पिछले सालों का निकल के आता है। दोस्तों तो आप क्या करोगे, अगर स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा सोलह रुपये पचास पैसे के आसपास स्टॉप लॉस लगाओ अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, ठीक है। बाकी जिसको जिसको इन्वेस्टमेंट नहीं करना है वो वेट कर सकता है अभी भी, क्योंकि मुझे लगता है पर्सनली ये स्टॉक थोड़ा ना यहाँ पर हॉट टाइम बिता सकता है, क्योंकि कंपनी के प्रॉफिट लगातार नेगेटिव आ रहे हैं, कुछ अच्छी खबर स्टॉक के लिए अभी तक फेवर में नहीं आ रही है। जैसे कुछ अच्छी खबर आएगी डेफिनेटली आपको अच्छा खासा वॉल्यूम दिखेगा और वॉल्यूम दिखने के बाद स्टॉक डेफिनेटली ऊपर जा सकता है। तो आप क्या कर सकते हो, मैंने आपको बतला दिया है, आप चाहो तो यहाँ इसको बाय कर सकते हो, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा सोलह रुपये पचास पैसे के नीचे। अगर स्टॉक सोलह रुपये पचास पैसे के नीचे चले जाता है तो डेफिनेटली भाई फिर तो आसमान खुला हुआ है। ये जो आपको दिख रहा है ना तीन रुपये, ये पूरा आसमान खुला हुआ है। आप यहाँ कहीं कहीं भी जाके सपोर्ट फिर ले सकता है, क्योंकि यहाँ पर पूरा आसमान खुला हुआ है, ठीक है। तो मेरा मानना है फिर आप क्या करोगे, फिर आप आठ रुपये के आसपास स्टॉक को देख सकते हो, जो कि इसका आठ रुपये जो है वो फिफ्टी वीक लो है निकल के आता है, फिफ्टी टू वीक लो है इसका आठ रुपये। तो आठ रुपये के आसपास आप दोबारा एंट्री कर सकते हो अगर आपको करना है, ठीक है। तो आपको समझ आ गया आपको क्या करना है। सोलह रुपये पचास पैसे का support I mean stop loss लगाओ। अगर सोलह रुपये पचास पैसे चले जाता है तो डेफिनेटली स्टॉक आपको आठ रुपये का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर आप इसको बाय कर रहे हो तो मैं बोलूँगा आप लॉन्ग टर्म में स्टॉक को बाय करो, लेकिन भाई पूरा का पूरा पैसा अभी पूरा इन्वेस्ट मत करो।
धीरे धीरे करके बाय करो स्टॉक में, ठीक है। कभी अभी कर लिया थोड़ा, फिर थोड़ा बाद में कर लिया, ऐसे करके, ठीक है, क्योंकि फंसना नहीं है। ये स्टॉक बहुत सालों तक यहाँ रह सकता है, क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक आठ रुपये से साठ रुपये जा चुका है, बात को समझो, ठीक है। आठ रुपये वाली चीज़ साठ रुपये हो चुकी है एक बार, तो इसका मतलब वो कुछ सालों तक यहाँ घूम सकता है, इसी रेंज में घूम सकता है, इसी रेंज में। इसलिए कह रहा हूँ ये स्टॉक लंबे समय तक यहाँ पड़ा सकता है सुदबुद होके, ठीक है। अब रिलायंस ने तो जो इन्वेस्टमेंट करी है लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से करी है, वो तो आराम से दस साल तक रुक सकता है। आप अपने आप से पूछो, आप दस साल तक स्टॉक में होल्ड कर सकते हो? इतनी कैपेसिटी है आप में कि आप दस साल तक होल्ड करो बिना इमोशन इन्वॉल्व करे, ठीक है। क्योंकि आपको दस साल तक क्या पता है इसमें नेगेटिव रिटर्न देखे माइनस दस परसेंट के आसपास, माइनस ट्वेंटी परसेंट के आसपास, माइनस जीरो परसेंट, वो स्टॉक वहाँ से हिलेगा ही नहीं दस साल तक। इतनी कैपेसिटी है आपके पास, तो ये अपने आप से पूछो, ठीक है। कोई रिलायंस के पास तो है, क्योंकि रिलायंस जो इन्वेस्टमेंट करी है उसको पता है कि लॉन्ग टर्म व्यू क्या है स्टॉक का, ठीक है, उन्होंने तब जाके इन्वेस्टमेंट करी है। इसलिए मैं कह रहा हूँ थोड़ा सोच समझ के करना, ठीक है। अब आपको दिखाता हूँ रिलायंस की इन्वेस्टमेंट क्या है, देख लो एक बार। तो देखिए देखिए मैंने आलोक इंडस्ट्री का सीरियल पैटर्न खोला हुआ है, आपको बहुत क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। अगर आप होल्डिंग देख, देखते हो दोस्तों यहाँ पर प्रमोटर्स की, अगर आप क्लिक करते हो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्री की होल्डिंग ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट के आसपास निकल के आती है। मतलब सितंबर दो हज़ार बीस के आसपास रिलायंस इंडस्ट्री में स्टॉक में स्टॉक में आपने उसको बाइंग करी है, स्टेक बाई किया चालीस परसेंट के आसपास। मतलब रिलायंस इंडस्ट्री ने पैसा लगाया है स्टॉक में, इस इंडस्ट्री में, इस स्टॉक में, इस कंपनी में। तो दोस्तों अगर रिलायंस इंडस्ट्री अपना इन्होंने पैसा लगाया रिलायंस है तो कुछ सोच समझ के लगाया होगा। तो आप अगर आप चाहो तो स्टॉक को होल्ड कर सकती हो, ठीक है। लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली आपको पैसा बना के दे सकता है, लेकिन मैंने आपको जैसे बताया ना दस साल तक ये स्टॉक एक ही प्राइस में पड़ा पड़ा रह सकता है। तो क्या आप उस चीज़ के लिए उस चीज़ के लिए अपना माइंड आपने बना लिया है कि दस साल तक अगर एक रेंज में पड़ा रहेगा तो मैं उसके लिए खुश हूँ, ठीक है भाई। तो भाई डेफिनेटली देख सकते हो आपके, अगर एफ आई की बात करता हूँ तो पॉइंट नाइन जीरो के आसपास की होल्डिंग है। दोस्तों आप देख सकते हो जो एफ आई की होल्डिंग है मात्र पॉइंट नाइन जीरो के परसेंट के आसपास होल्डिंग है, डी आई की holding point seven three percent है और जो हमारी पब्लिक है ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास उनकी होल्डिंग है, ठीक है। बाकी जो होल्डिंग थी वो आपके रिलायंस ने बाई कर ली, पहले सिक्स परसेंट के आसपास था, ठीक है। प्रमोटर होल्डिंग जो बढ़ के सेवेंटी फाइव परसेंट होगी, क्यों? क्योंकि रिलायंस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करी है, ठीक है भाई। तो भाई देख सकते हो सिर्फ रिलायंस की वजह से अगर आप आप स्टॉक को बाय करना चाहते हो तो वो जस्टिफाई नहीं है, ठीक है। रिलायंस ने पैसा लगाया नेक्स्ट दस सालों के लिए, अगर आप दस सालों के लिए पैसा लगा रहे हो, भूलना चाहते हो पैसा, तो भाई आप भूल सकते हो। लेकिन मेरी एडवाइस आपको ये रहेगी, अगर आप टुकड़ों में स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करो तो अच्छा रहेगा। और सोलह रुपये पचास पैसे के नीचे का स्टॉक जाता है तो फिर आपको आठ रुपये के टारगेट दिखा सकता है। और आठ रुपये पर भी इतनी हिम्मत रखना कि आप स्टॉक को बाय कर सको। क्या बोला? आठ रुपये पर भी इतनी हिम्मत रखना कि आप स्टॉक को बाय कर सको। आठ रुपये क्यों आएगा आपको बता देता हूँ। देखिए सोलह रुपये पचास पैसे का इसका सपोर्ट एरिया, अगर वो टूटता है तो ये ये इसका लो है, देखिए ये लो है, फिफ्टी टू वीक लो है इसका, ठीक है। और ये हाई है इकसठ रुपये के आसपास, तो आठ रुपये और नौ रुपये इसका सपोर्ट एरिया बनता है क्योंकि ये इसका ऑल टाइम लो है, ठीक है। तो आपको समझ आएगा कि मैं क्या क्या कहना चाहता हूँ। साथ में कंपनी के प्रॉफिट अगर दिसंबर और सितंबर की बात करता हूँ तो वो नेगेटिव है, ठीक है। तो भाई आपकी मर्जी, आपको क्या करना है, मैंने आपको बतला दिया है। अगर स्टॉक नीचे जाता है साढ़े सोलह रुपये के नीचे तो ये आठ रुपये नौ रुपये के टारगेट आपको दिखा सकता है। और इतनी हिम्मत रखना कि आप आठ रुपये नौ रुपये में इन्वेस्टमेंट कर सको दोबारा से, इतनी हिम्मत अपने आप में रखना, क्योंकि रिलायंस ने इन्वेस्टमेंट कर रखी है लॉन्ग टर्म के लिए।
बात को समझो, ठीक है। तो भाई इस वीडियो को यहाँ समाप्त करता हूँ। आपको आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा क्या न्यूज़ चल रही है आलोक इंडस्ट्री की और आपको क्या प्राइस एक्शन करना चाहिए स्टॉक में और आपको क्या करना चाहिए, आपको समझ आ गया होगा।